Welcome to my channel, आप सभी का स्वागत करता हूं एक नए एपिसोड में। मुझे उम्मीद है कि आप लोग ठीक होंगे, फिट होंगे, हैप्पी होंगे, खुश होंगे दोस्तों, तंदुरुस्त होंगे, काफ़ी मौज में होंगे। इस वीडियो में हम बात करेंगे kalki के बारे में कि kalki REAL COLLECTION कितना कर चुकी है, क-, kalki बॉक्स ऑफिस पे कितना का कमाई कर चुकी है। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि हिंदी मार्केट का इसका बिजनेस क्या हो गया है, नेट कलेक्शन कितना हो गया है। चार दिनों में दोस्तों जो kalki है वो हिंदी बॉक्स ऑफिस पे 107 करोड़ का बिजनेस की है, यानी थर्सडे, फ्राइडे, सैटरडे और संडे। बहुत अच्छा नंबर है दोस्तों। एक डब फिल्म के हिसाब से ये फिल्म बहुत अच्छा बिजनेस की है और ये लाइफ टाइम मुझे लगता है कि हिंदी ऑडियंस अगर ऐसी सपोर्ट करती रही इस फिल्म को तो ये 250 करोड़ से नीचे नहीं होगी, 250 करोड़ से ये फिल्म ऊपर बिजनेस करेगी नेट हिंदी से दोस्तों, हिंदी मार्केट से, हिंदी लैंग्वेज में, हिंदी डब में। आज ये फिल्म कितना कमाएगी तो आज ये मंडे को फिल्म साढ़े साढ़े सोलह करोड़ का बिजनेस करेगी। बहुत अच्छा बिजनेस है दोस्तों, बहुत अच्छा नंबर है। ये फिल्म ज़्यादा नहीं गिरी साउथ के मुकाबले। साउथ में ये फिल्म दोस्तों गिर चुकी है। साउथ की फिल्म में एक दो दिन बहुत चलती है, ओपनिंग ज़बरदस्त लेती है, लेकिन उसके बाद फिल्म बहुत धड़ाम से गिर जाती है साउथ में। लेकिन हिंदी मार्केट में ऐसा नहीं होता। अगर किसी फिल्म को हिंदी ऑडियंस पसंद कर रही है, चाहे वो बॉलीवुड की फिल्म हो या साउथ की फिल्म हो या हॉलीवुड की फिल्म हो, वो दोस्तों बैलेंस बरकरार रखती है। मतलब ऐसा नहीं होता है कि पहले दिन बहुत ज़्यादा होता है, दूसरे दिन कम हो जाता है। बरकरार रखती है दोस्तों, मेंटेन रखती है हर चीज़ और अच्छा बिजनेस करती है दोस्तों, डेली वाइज अच्छा बिजनेस करती है। अभी ये फिल्म जो है ना वो चार दिन में अगर आप पूछें कि ये फिल्म चार दिन में वर्ल्ड वाइड ग्रॉस कितना की है, तो चार दिनों में ये फिल्म वर्ल्ड वाइड ग्रॉस दोस्तों 475 से 480 करोड़ की है, जो इसका REAL COLLECTION है दोस्तों। लेकिन निर्माताओं की तरफ से 555 आ रहा है, यानी ट्रिपल फाइव, ट्रिपल आर तो हमने देख लिया, ट्रिपल फाइव आ रहा है, यानी 555 करोड़ जो प्रोड्यूसर है वो बता रहे हैं कि भाई मेरी फिल्म ने कमा लिया है। अब भाई उनकी फिल्म है वो 555 बताएं, 655 बताएं, 1000 बताएं, 1200 ब-, बताएं, 1500 बताएं। ये बात उन यूट्यूबर, यूट्यूबरों के लिए बहुत अच्छी होगी जिनका धंधा चल रहा है, जो लोगों को बेवकूफ़ बना रहे हैं। मुझे कमेंट आया था कि भाई कोई अंसारी नाम का यूट्यूबर है वो थ्री डी का बता रहा है ऐड नहीं है, जीएसटी ऐड नहीं है। अरे मेरे भाई, एक टिकट प्राइस अगर आप थ्री डी में फिल्म देखते हैं और टिकट का प्राइस दो सौ अस्सी करोड़ रुपये, दो सौ अस्सी रुपये होता है, तो दो सौ अस्सी रुपये में थ्री डी इंक्लूड होता है। ऐसा नहीं कि आपसे, आपको अलग से पैसे देने पड़ते हैं काउंटर पे जाकर, वो टिकट में ऐड होता है। अगर आप फिल्म थ्री डी में देख रहे हैं तो उस दो सौ अस्सी रुपये में जो टैक्स वगैरह है वो निकाल के नेट बन जाता है, टैक्स ऐड करके ग्रॉस बन जाता है। टिकट का दाम जितना भी हो, चार सौ, पाँच सौ, आठ सौ, बारह सौ, पंद्रह सौ, इससे फ़र्क नहीं पड़ता है। पता नहीं कहाँ कहाँ से लोग क्या क्या देख के आते हैं और कमेंट कर देते हैं। एक भाई ने कमेंट किया था कि भाई हॉलीवुड की एक वेबसाइट है कम स्कोर, वो बता रही है कि 555 की है, तो भाई किस पे हम बिलीव करें? भाई जो कम स्कोर है ना, इसको मैं जानता हूँ अच्छे तरीके से इस वेबसाइट को, ये इंटरनेशनल कलेक्शन के लिए बहुत अच्छा है, ये ओवरसीज कलेक्शन के लिए बहुत अच्छा है। इंडिया में तो ये ट्रैक करता नहीं है। आपको याद होगा सलार के वक्त पे देखिए स्क्रीन्स पे आप, सलार के वक्त पे यही वेबसाइट बताती थी दोस्तों वर्ल्ड वाइड वीकेंड 325 करोड़।
होम्बल फिल्म बता रही थी 402 करोड़, 77 करोड़ का डिफरेंस था होम्बल फिल्म में कम स्कोर में। तो इसका मतलब क्या हुआ, कम स्कोर उस टाइम पे फर्जीवाड़ा की थी। तो ऐसे ऐसे वेबसाइट को मैं फॉलो नहीं करता हूँ दोस्तों जो कॉपी पेस्ट करती है, जो प्रोडक्शन वाले बताते हैं। मैं फॉलो करता हूँ बॉक्स ऑफिस इंडिया को, जो हमारे हिंदुस्तान का सबसे बड़ा वेबसाइट है दोस्तों, सबसे बड़ा ट्रैकर है। मैं कमेंट बॉक्स में, डिस्क्रिप्शन में या कमेंट बॉक्स में उसका लिंक दूंगा, आप लोग पढ़ना, वेबसाइट को देखना और समझना। तो आते हैं दोस्तों वापस टॉपिक पे। इस फिल्म ने पहले चार दिन में 475 से 480 करोड़ किया है, जिसमें 17 मिलियन डॉलर ओवरसीज से है। हालांकि बॉक्स ऑफिस इंडिया 16 मिलियन ही बता रहा है, लेकिन ये 17 मिलियन है, कुछ जगह का ऐड नहीं है। तो 17 मिलियन डॉलर ये ओवरसीज से की है और मुझे लगता है कि ओवरसीज ये 25-26 मिलियन डॉलर में समाप्त हो जाएगी। जहां जवान ने अड़तालीस उनचास मिलियन किया था, पठान ने उनचास मिलियन किया था, उनचास पचास मिलियन, ये उसका आधा कर रही है दोस्तों। सबसे ज़्यादा ये ओवरसीज में 11 मिलियन की है नॉर्थ अमेरिका से, यानी अपने 17 मिलियन में 11 मिलियन तो नॉर्थ अमेरिका से की है ये फिल्म, जिसमें से 3-4 मिलियन तो प्रीमियर से आए थे। तो बाकी जगह कलेक्शन कहाँ हुआ है इसका ओवरसीज में? दोस्तों ये फिल्म आज कितना बिजनेस करेगी, तो आज ये वर्ल्ड वाइड ग्रॉस 50 करोड़ करेगी और टोटल हो जाएगा इसका जो REAL COLLECTION है वो 525 से 530 करोड़। अब पोस्टर पे भैया 606 आ जाए, 666 आ जाए, 777 आ जाए, भाई इसकी जिम्मेदारी मैं नहीं ले सकता हूँ। उन यूट्यूबरों के लिए बहुत अच्छी बात होगी वो कि पोस्टर पे जितना आएगा वो बता देंगे। पोस्टर पे अगर 10-15 करोड़ का डिफरेंस होता ना, ज़्यादा आता ना, तो मैं भी बताता, मुझे प्रॉब्लम नहीं थी। अगर 30 करोड़ 20 करोड़ का डिफरेंस होता तो। भाई ये पांचवा दिन मिला के 90 करोड़ का डिफरेंस हो जाता है। 90 करोड़ इन्फ्लेशन किया गया है दोस्तों, न-, 90 करोड़ का मैनिपुलेशन है। 90 करोड़ में एक छोटी फिल्म हिट हो जाती है, सुपर हिट हो जाती है, 90 करोड़ अगर कमा ले तो। यहाँ 90 करो-, करोड़ का हेर फेर हुआ है। ये फिल्म ऑलरेडी हिंदी में अच्छा चल रही है, हर जगह अच्छा चल रही है, फिर भी इतना ज़्यादा नंबर देने की ज़रूरत क्या है भाई? मेकर चाहते हैं कैसे भी ये फिल्म 1000 करोड़ पार हो जाए। अगर मेकर्स की नज़र में ये फिल्म पोस्टर पे 1000 करोड़ लिख देना ये, तो ये ट्रेड से कभी 1000 नहीं होगा, ट्रेड फिगर इसका 800 ही होगा और इससे आगे नहीं जाने वाली है। ज़्यादा ज़्यादा से ज़्यादा 900 करोड़, 850 करोड़ इसका लाइफ टाइम होने वाला है। 800 करोड़ से ज़्यादा ज़्यादा नहीं कमाएगी जो इसका REAL COLLECTION होगा दोस्तों। लेकिन निर्माता भाई 1000 करोड़ बताएंगे पोस्टर पे, 1500 करोड़ बताएंगे और आप उसी बिलीव करेंगे तो भाई वो आपका चॉइस है, आप उसे बिलीव करें। लेकिन मैं तो वो फॉलो नहीं करता हूँ, मैं ट्रेड फिगर फॉलो करता हूँ दोस्तों। तो आज 50 करोड़ होगा, कल निर्माता बताएंगे कि भाई मंडे को मेरी फिल्म ने 60-70 किया है, तो आप तो भाई बहुत हैप्पी हो जाओगे। लेकिन आपको रियलिटी नहीं पता है कि भाई क्या सच्चाई है। तो भाई ये 90 करोड़ का डिफरेंस हो जाएगा आज का मिला के, और 615 हो जाएगा ऑफिशियल।
और REAL COLLECTION हो जाएगा 530 करोड़। क्या कहना चाहते हैं आप लोग कमेंट करके, कमेंट करके बताएं। मुझे पता है कि prabhas फैंस को ये वीडियो अच्छा नहीं लगा होगा। सलार के वक्त पे भी, सलार का कलेक्शन कितना है दोस्तों, अभी जो मैं लिंक दिया हूँ ना उस पर पढ़ लेना आप। 600 करोड़ वर्ल्ड वाइड सलार का बिजनेस था दोस्तों लाइफ टाइम, लेकिन निर्माताओं ने पता नहीं 800 900 क्या बताया था मुझे याद नहीं है, लेकिन पता नहीं पाँच पाँच सौ करोड़ कलेक्शन आ रहे थे, हर दिन सौ सौ करोड़ आ रहे थे। आप बताना कि सलार का निर्माता कितना बताएं। तो मैं कमेंट बॉक्स में वेबसाइट का लिंक डाल दूंगा, अगर आपको बिलीव नहीं है तो आप जाकर पढ़ सकते हैं। उसके बाद डिसाइड करें कि भाई मैं सही हूँ या फिर वो यूट्यूबर सही हैं जो पोस्टर पर जो कलेक्शन आ रहा है, जो निर्माता बता रहे हैं वही बता रहे हैं भाई, और मस्त अपना दुकान चला रहे हैं। ये गलती उनकी भी नहीं है भाई, ये उनकी मजबूरी है। अगर वो सच बोलेंगे तो सब्सक्राइबर हट जाएंगे भाई, वो चैनल बड़ा नहीं हो पाएगा, लोग फॉलो नहीं करेंगे। लोगों को मज़ा आता है, लोग अपने तरीके से चीज़ें सुनना चाहते हैं, क्योंकि उस चैनल पे उसी तरह की ऑडियंस है। अगर वो नहीं बताएंगे तो वो ऑडियंस हट जाएगी, तो फिर क्या होगा मेरे भाई, क्या होगा, आप समझ सकते हैं ना। तो मैं तो सच्चाई बो-, सच, सच के रास्ते चलूँगा और जो सच है वही बताऊँगा, जो REAL COLLECTION है वही बताने वाला हूँ दोस्तों। मैंने ये भी कहा था कि डंकी के प्रोड्यूसर और ट्रेड में दो चार सौ पच्चीस था ट्रेड और 470 था ये ऑफिशियल, तो कितना का डिफरेंस था मैंने वो भी बताई है दोस्तों। डंकी के वक्त में दोनों फिगर बताता था, जवान के वक्त भी आपको याद होगा मैं दोनों फिगर बताता था, पठान के वक्त पे भी कि ट्रेड इतना है और ऑफिशियल इतना है। लेकिन बात यह है कि वहाँ 12-15 करोड़ का डिफरेंस था लाइफ टाइम में, यहाँ 90 करोड़ का डिफरेंस हो गया है दोस्तों, 90 करोड़ का, और लाइफ टाइम कहीं 150 करोड़ का डिफरेंस ना हो जाए, होगा ऐसा ही होगा मुझे लगता है। तो बाकी के अपडेट्स के लिए सब्सक्राइब करें, सपोर्ट करें। Take care.